इसमें आप लोगों का फिर एक बार स्वागत है। तो सोलहवां टॉपिक ब्रिटिश का भारत में आगमन, पंजाब, मैसूर आदि के संबंध में हो गया था। आज ये लूसेंट ऑप्शनल का सत्रहवां टॉपिक है, ब्रिटिश शासन का भारतीय अर्थव्यवस्था पर प्रभाव। ब्रिटिश शासन का भारतीय अर्थव्यवस्था पर प्रभाव और इसमें ब्रिटिश शासन की भू राजस्व नीतियां भी देखेंगे किरण बुक से, और 40 क्वेश्चन होंगे इससे रिलेटेड लूसेंट ऑप्शनल से, और किरण बुक से जो टॉपिक है ब्रिटिश शासन की भू राजस्व नीतियां भी देखेंगे। तो देर ना करते हुए पहला क्वेश्चन है, अंग्रेजी शासन का प्रभाव किस क्षेत्र में अधिक पड़ा? आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक, मनोवैज्ञानिक। तो अंग्रेजी शासन का प्रभाव सबसे अधिक आर्थिक क्षेत्र में पड़ा। तो ये तो पहला क्वेश्चन था। अब देखते हैं ब्रिटिश शासन की भू राजस्व नीतियां। पहली नीति है स्थाई बंदोबस्त। देखिए, स्थाई बंदोबस्त को इस्तमरारी, चिरस्थाई या जमींदारी बंदोबस्त भी कहा जाता। स्थायी बंदोबस्त को इस्तमरारी, चिरस्थाई या जमींदारी बंदोबस्त भी कहा जाता है। यह सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा बिहार, बंगाल और उड़ीसा में लागू की गई। सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा बिहार, बंगाल और उड़ीसा में लागू की गई। यह व्यवस्था में जॉन शोर एवं जेम्स ग्रांट भी जुड़े थे। इस व्यवस्था में जॉन शोर एवं जेम्स ग्रांट स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था में किसानों के भूमि संबंधी अधिकार समाप्त कर जमींदारों को भूमि मालिक बनाया गया स्थायी बंदोबस्त में, और कुल ब्रिटिश क्षेत्र का उन्नीस प्रतिशत स्थायी बंदोबस्त दिया जाता था। कुल ब्रिटिश क्षेत्र का उनतीस प्रतिशत व्यवस्था स्थायी बंदोबस्त के अंतर्गत आती थी। अगली है रैयतवाड़ी व्यवस्था। देखिए, रैयतवाड़ी व्यवस्था के जन्मदाता थॉमस मुनरो एवं कैप्टन रीड थे। रैयतवाड़ी व्यवस्था के जन्मदाता थॉमस मुनरो एवं कैप्टन रीड थे। यह व्यवस्था मद्रास एवं बम्बई में लागू की गई। रैयतवाड़ी व्यवस्था को सर्वप्रथम बारह महल तमिलनाडु में लागू किया गया। बारह महल तमिलनाडु। इसके अंतर्गत प्रत्येक जमीन धारक को भूस्वामी स्वीकार करके उसके साथ लगान की शर्तें तय की गईं। कुल ब्रिटिश भूमि का इक्यावन प्रतिशत लागू, उन्नीस प्रतिशत स्थायी बंदोबस्त में और इक्यावन प्रतिशत रैयतवाड़ी व्यवस्था में। महालवाड़ी बंदोबस्त अगली व्यवस्था है महालवाड़ी बंदोबस्त। देखिए, महालवाड़ी बंदोबस्त के जन्मदाता हाल्ट मैकेंजी हाल्ट मैकेंजी तथा रॉबर्ट मार्टिन्स बर्ड ये दोनों थे। हाल्ट मैकेंजो व रॉबर्ट मार्टिन्स बर्ड। कुल ब्रिटिश भूमि का तीस प्रतिशत लागू था, उन्नीस प्रतिशत स्थायी बंदोबस्त में और रैयतबाड़ी व्यवस्था में इक्यावन और महालवाड़ी बंदोबस्त में तीस प्रतिशत। इस व्यवस्था के अंतर्गत दक्कन के कुछ जिले, संयुक्त प्रांत, आगरा, अवध, मध्य प्रांत और पंजाब के कुछ हिस्से शामिल थे। इस व्यवस्था में प्रत्येक महाल यानी जागीर या गांव के अनुसार अंग्रेजों ने राजस्व निश्चित किया। धन का बहिर्गमन, ड्रेन ऑफ वेल्थ, धन का बहिर्गमन, ड्रेन ऑफ वेल्थ। अगली हेडिंग है धन का बहिर्गमन, ड्रेन ऑफ वेल्थ। देखिए, धन के बहिर्गमन के दिशा में प्रथम प्रयास दादा भाई नौरोजी ने किया। इसके अनुसार भारतीय संपदा का एक भाग अथवा कुल वार्षिक उत्पाद ब्रिटेन को निर्यात कर दिया जाता था, जिसका कोई प्रतिफल नहीं मिलता था। आरसी दत्त की पुस्तक इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया को आर्थिक इतिहास की पहली पुस्तक माना जाता है। आरसी दत्त की पुस्तक इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया को आर्थिक इतिहास की पहली पुस्तक माना जाता है। इसी के अंतर्गत एक टॉपिक है ब्रिटिश काल में विदेशों में भेजे गए शिष्टा शिष्टमंडल। ब्रिटिश काल में विदेशों में भेजे गए शिष्टमंडल। तो पहला जो शिष्टमंडल है किर्क पैट्रिक शिष्टमंडल। किर्क पैट्रिक शिष्टमंडल जो है नेपाल देश भेजा गया कार्नवालिस के समय में सत्रह सौ सत्तासी में, किर्क पैट्रिक शिष्टमंडल। अगला है मेलकम शिष्टमंडल। मेलकम शिष्टमंडल ये ईरान भेजा गया वेलेजली के समय में, गवर्नर जनरल वेलेजली था सत्रह सौ सत्तानवे में। एल फिंगस्टन शिष्टमंडल, एल फिंगस्टन शिष्टमंडल ये काबुल भेजा गया मिंटो के समय में 1808 में। मेलकम शिष्टमंडल दूसरा भेजा गया, पहला वाला सत्रह सौ सत्तानवे में वेलेजली के समय में भेजा गया था ईरान में, लेकिन दूसरा मेलकम शिष्टमंडल 1808 में ही भेजा गया, मिंटो के समय में ईरान भेजा गया। अगला शिष्टमंडल है डेविड सेटान शिष्टमंडल। डेविड सेटान शिष्टमंडल सिंध भेजा गया मिंटो के समय में 1809 में। अगला है रॉबर्ट्स शिष्टमंडल। रॉबर्ट्स शिष्टमंडल काबुल भेजा गया लैंसडाउन के समय में अठारह सौ बानवे में। अगला है हेनरी डूरंड शिष्टमंडल। हेनरी डूरंड शिष्टमंडल काबुल भेजा गया लैंसडाउन के समय में अठारह सौ तिरानवे में। हेनरी डूरंड शिष्टमंडल भेजा गया अठारह सौ तिरानवे में लैंसडाउन काबुल देश में। अठा उन्नीस सौ तीन में यंग हसबैंड शिष्टमंडल, यंग हसबैंड शिष्टमंडल 1903 में तिब्बत भेजा गया, तिब्बत को लॉर्ड कर्जन के समय में यंग हसबैंड शिष्टमंडल। अगला है डेन शिष्टमंडल। डेन शिष्टमंडल काबुल भेजा गया कर्जन के ही समय में 1904 में।
अगला है डॉक्टर अंसारी मिशन चिकित्सा के क्षेत्र में डॉक्टर अंसारी मिशन ये शिष्टमंडल भेजा गया तुर्की को हार्डिन के समय में 1912 में। डॉक्टर अटल मिशन ये चिकित्सा के लिए भेजा गया डॉक्टर अटल मिशन ये लिन लिथ गो के समय में भेजा गया चीन, लिन लिथ गो चीन के, चीन भेजा गया 1938 ईस्वी में। तो ये तो ब्रिटिश काल में विदेश में भेजे गए शिष्टमंडल हैं। अगला देखिएगा, दूसरा क्वेश्चन है उसके अकॉर्डिंग ब्रिटिश उपनिवेशवाद के चरण और विशेषता। तो जो वाणिज्यिक चरण था सत्रह सौ सत्तावन से 1813 तक, इसकी विशेषता ये थी एकाधिपत्य व्यापार व प्रत्यक्ष विनियोग का काल कहलाया ये वाणिज्यिक चरण। अगला है औद्योगिक चरण। औद्योगिक चरण जो 1813 से 1860 तक था, इसकी विशेषता थी मुक्त व्यापार का काल। तीसरा है वित्तीय पूंजीवाद 1860 से अठारह तक, उन्नीस सौ सैंतालीस तक। वित्तीय पूंजीवाद 1860 से उन्नीस सौ सैंतालीस तक। इसकी जो विशेषता है ये है ब्रिटिश पूंजी निवेश का काल। तो ये तो तीन ब्रिटिश उपनिवेशवाद के तीन चरण हैं, वाणिज्यिक चरण, औद्योगिक चरण, वित्तीय पूंजीवाद। वाणिज्यिक चरण एकाधिपत्य व्यापार व प्रत्यक्ष विनियोग का काल, औद्योगिक चरण मुक्त व्यापार का काल और वित्तीय पूंजीवाद ब्रिटिश पूंजी निवेश का काल। वाणिज्यिक चरण सत्रह सौ सत्तावन से 1813 तक, औद्योगिक चरण 1813 से 1860 तक और वित्तीय पूंजीवाद 1860 से उन्नीस सौ सैंतालीस तक। तीसरा क्वेश्चन है, भारत में अंग्रेजों की लूट किस महत्वपूर्ण घटना के बाद शुरू हो गई? तो प्लासी के युद्ध के पश्चात अंग्रेजों की लूट शुरू हो गई थी। ब्रिटिश काल में भारत में, ब्रिटिश काल में भारत में निम्नलिखित में से किस भू राजस्व व्यवस्था को नहीं अपनाया गया? तो ब्रिटिश काल में स्थाई बंदोबस्त अपनाया गया, रैयतवाड़ी व्यवस्था अपनाई गई, महालवाड़ी व्यवस्था अपनाई गई, लेकिन जो दहशाला व्यवस्था थी ये नहीं अपनाई गई। अभी अभी हमने बताया दहशाला व्यवस्था नहीं अपनाई गई। पांचवा, भारत में प्रथम रेल लाइन निम्नलिखित में से किसने बिछवाई थी? तो लॉर्ड डलहौजी ने भारत में प्रथम रेल लाइन बिछवाई थी। भारत से ब्रिटिश, ब्रिटेन की ओर संपत्ति के अपवाहन का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो भारत से ब्रिटेन की ओर संपत्ति का अपवाहन यानी ड्रेन ऑफ वेल्थ का सिद्धांत दादा भाई नौरोजी ने दादा भाई नौरोजी ने प्रतिपादित किया था। अठारह सौ तिरपन ईस्वी में लॉर्ड डलहौजी ने जो पहली टेलीग्राफ लाइन शुरू की, वह किसके बीच थी? तो अठारह सौ तिरपन में लॉर्ड डलहौजी ने जो पहली टेलीग्राफ लाइन शुरू की, वह कलकत्ता और आगरा के बीच में थी। कलकत्ता और आगरा के बीच में। भारत में ब्रिटिश भू राजस्व प्रणाली का निम्नलिखित में से किसने अधिक लाभ प्राप्त किया? तो भारत में ब्रिटिश भू राजस्व प्रणाली का जमींदारों ने सबसे अधिक लाभ प्राप्त किया। भारत में सबसे पहला सूती वस्त्र मिल किस शहर में स्थापित किया गया? तो भारत में सबसे पहला सूती वस्त्र मिल बम्बई बम्बई शहर में स्थापित किया गया। अंग्रेजों द्वारा बनाई गई भू राजस्व व्यवस्था की निम्न प्रणालियों में से कौन सी कृषकों के हितों को अधिक सुरक्षा प्रदान करती थी? तो अंग्रेजों द्वारा बनाई गई भू राजस्व व्यवस्था की मद्रास प्रांत की जो रैयतवाड़ी भू व्यवस्था थी, कृषकों के हितों को अधिक सुरक्षा प्रदान करती थी। मद्रास प्रांत की रैयतवाड़ी व्यवस्था, है ना, जिसे थॉमस मुनरो एवं कैप्टन रीड ने बनाया था। मद्रास और बम्बई में लागू थी ये, और सबसे पहले ये बारह महल तमिलनाडु में लागू की गई थी। इसके अंतर्गत प्रत्येक जमीन धारक को भूस्वामी स्वीकार करके उसके साथ लगान की शर्तें तय की गई रैयतवाड़ी व्यवस्था में। ग्यारहवां क्वेश्चन है, किसके द्वारा बंगाल और बिहार का स्थायी बंदोबस्त यानी इस्तमरारी बंदोबस्त शुरू किया गया? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में सत्रह सौ तिरानवे में बंगाल और उड़ीसा में ये लागू की गई बंदो स्थायी बंदोबस्त या इस्तमरारी बंदोबस्त, है ना, परमानेंट सेटलमेंट। और यह व्यवस्था जॉन शोर एवं जेम्स ग्रांट से भी जुड़ी थी। किसानों के भूमि संबंधी अधिकार समाप्त कर जमींदारों को भूमि मालिक बनाया गया इस व्यवस्था के अंतर्गत स्थायी बंदोबस्त में। बारहवां क्वेश्चन है, ब्रिटिश सरकार ने भारत में स्थायी बंदोबस्त कब लागू किया? तो अभी अभी हमने बताया सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा बिहार, बंगाल एवं उड़ीसा में। रैयतबाड़ी व्यवस्था कब लागू की गई? रैयतबाड़ी व्यवस्था 1820 में लागू की गई। इसके जन्मदाता थॉमस मुनरो एवं कैप्टन रीड थे। कुल ब्रिटिश भूमि का इक्यावन प्रतिशत लागू। पहली बार औपचारिक रूप से महालवाड़ी प्रथा कब लागू की गई? तो पहली बार औपचारिक रूप से महालवाड़ी प्रथा जो जिसके जन्मदाता हाल्ट मैकेंजी तथा रॉबर्ट मार्टिन्स बर्ड थे, ये लागू की गई 1820 सॉरी 1822 में 1822 में। स्थायी बंदोबस्त जिन क्षेत्रों में लागू किया गया उनमें सबसे पहले लागू की गई बंगाल में, फिर बिहार में, फिर उड़ीसा में, फिर मद्रास के उत्तरी जिले में, फिर बनारस में। बंगाल, बिहार, उड़ीसा, मद्रास के उत्तरी जिले, बनारस। अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था? तो अंग्रेजी शासनकाल में भारत का बिहार जो था ये अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था, उत्पादन के लिए। अठारहवीं सदी में बंगाल में वस्त्र उद्योग के पतन के लिए उत्तरदायी कारण था ब्रिटेन को निर्यात करने वाले माल पर उच्च तट कर। अठारहवीं सदी में बंगाल में वस्त्र उद्योग के पतन के लिए उत्तरदायी कारण था ब्रिटेन को निर्यात करने वाले माल पर उच्च तट कर। अठारहवां क्वेश्चन है, नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक नील दर्पण के लेखक कौन थे? तो नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक नील दर्पण के लेखक दीनबंधु मित्र थे, दीनबंधु मित्र। अंग्रेजों द्वारा सर्वप्रथम कहवा बागान लगाए गए थे। तो अंग्रेजों द्वारा सर्वप्रथम कहवा बागान लगाए थे वायनाड जनपद में, वायनाड जनपद में। बीसवां अंग्रेजी शासन के दौरान भारत के आर्थिक दोहन के विचार का प्रतिपादन किसने किया था? तो अंग्रेजी शासन के दौरान भारत के आर्थिक दोहन के विचार का प्रतिपादन दादा भाई नौरोजी ने किया था। भारत में इक्कीसवां क्वेश्चन है, भारत में अंग्रेजों के समय में प्रथम जनगणना किसके कार्यकाल में हुई? तो भारत में अंग्रेजों के समय में प्रथम जनगणना लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में हुई। सर थॉमस मुनरो किस भूराजस्व बंदोबस्त से संबंधित हैं? तो जो सर थॉमस मुनरो जो हैं ये रैयतवाड़ी व्यवस्था से संबंधित है और कैप्टन रीड ने भी इसका जन्मदाता है रैयतवाड़ी बंदोबस्त। भारत में प्रथम रेल लाइन का निर्माण अठारह सौ तिरपन में किन नगरों के बीच हुआ? बंबई और थाने के बीच में हुआ। स्वतंत्रता पूर्व अवधि में ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में आधुनिक शिक्षा के प्रसार का मुख्य उद्देश्य था। तो स्वतंत्रता पूर्व अवधि में ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में आधुनिक शिक्षा के प्रसार का मुख्य उद्देश्य था कि छोटे प्रशासनिक पदों पर नियुक्ति हेतु शिक्षित भारतीयों की आवश्यकता होना। छोटे प्रशासनिक पदों पर नियुक्ति हेतु शिक्षित भारतीयों की आवश्यकता होना। पच्चीसवां स्थायी बंदोबस्त के तहत जमींदार को पूरे लगान या भूराजस्व का कितना प्रतिशत राज्य को देना तय किया गया था? तो स्थायी बंदोबस्त के तहत जमींदार को पूरे लगान या भूराजस्व का नवासी प्रतिशत राज्य को देना तय किया गया था, नवासी प्रतिशत। छब्बीसवां क्वेश्चन है, रैयतवाड़ी व्यवस्था जिन क्षेत्रों में लागू की गई उनमें शामिल थे मद्रास प्रेसिडेंसी, बम्बई प्रेसिडेंसी, पूर्वी बंगाल, असम, कुर्ग। मद्रास प्रेसिडेंसी, बम्बई प्रेसिडेंसी, पूर्वी बंगाल, असम, कुर्ग।
उत्तरी भारत में भूमि कर व्यवस्था का प्रवर्तक किसे कहा जाता है? उत्तरी भारत में भूमि कर व्यवस्था का प्रवर्तक मार्टिन बर्ड को कहा जाता है। उत्तरी भारत में भूमि कर व्यवस्था का प्रवर्तक the father of land settlement in northern India में मार्टिन बर्ड को कहा जाता है। समस्त अंग्रेजी भारत की सर्वाधिक भूमि पर इक्यावन प्रतिशत भूमि पर अपनाई गई भूराजस्व व्यवस्था थी। तो रैयतबाड़ी व्यवस्था जो थी, ये सर्वाधिक भूमि पर इक्यावन प्रतिशत भूमि पर रैयतबाड़ी व्यवस्था, उन्नीस प्रतिशत भूमि पर स्थायी बंदोबस्त और महालवाड़ी बंदोबस्त तीस प्रतिशत पर, और ये था लेखा जोखा। अगला भारत में उपनिवेशी काल में हिटली आयोग का उद्देश्य था। हिटली आयोग उन्नीस सौ उनतीस। तो भारत में उपनिवेशी काल में हिटली आयोग उन्नीस सौ उनतीस का उद्देश्य था श्रमिकों की मौजूदा परिस्थितियों पर प्रतिवेदन पर सिफारिशें प्रस्तुत करना। श्रमिकों की मौजूदा परिस्थितियों पर प्रतिवेदन पर सिफारिशें प्रस्तुत करना। तीसवां क्वेश्चन है, भारत में भारतीयों द्वारा अठारह सौ इक्यासी में स्थापित हुआ तथा उस उनके प्रबंध में चलने वाला सीमित देयता का प्रथम बैंक था। तो भारत में भारतीयों द्वारा अठारह सौ इक्यासी में स्थापित हुआ तथा उनके प्रबंध में चलने वाला सीमित देयता का प्रथम बैंक था Awadh commercial bank. Awadh commercial bank. अंग्रेजों द्वारा रैयतवाड़ी बंदोबस्त लागू किया गया था। तो मद्रास प्रेसिडेंट प्रेसिडेंसी में एवं बम्बई प्रेसिडेंसी में रैयतवाड़ी बंदोबस्त लागू किया गया। अगला क्वेश्चन है, भारत में उपनिवेशी शासन के संदर्भ में अठारह सौ तिरासी ईस्वी में पारित इल्बर्ट बिल का उद्देश्य था। तो भारत में उपनिवेशी शासन के संदर्भ में अठारह सौ तिरासी ईस्वी में पारित इल्बर्ट बिल का उद्देश्य था, जहाँ तक अदालतों की डांडिक अधिकारिता का संबंध था, भारतीय तथा यूरोपीय लोगों को बराबरी पर रोकना। जहाँ तक अदालतों की डांडिक अधिकारिता का संबंध था, भारतीय तथा यूरोपीय लोगों को बराबरी पर रोकना। तैंतीसवां क्वेश्चन है, मिलान करना है और दूसरी सूची है। तो पहली बड़े सामंतों को आवंटित भूमि जमींदारी प्रणाली कहलाती थी, सॉरी जा, जागीरदारी प्रणाली कहलाती थी। मालगुजारी के इजारेदारों अथवा तहसीलदारों को आवंटित भूमि जो होती थी उसे जमींदारी प्रणाली कहलाते थे। बड़े सामंतों को जो आवंटित भूमि थी उसे जागीरदारी और मालगुजारी के इजारेदारों अथवा तहसीलदारों को आवंटित भूमि होती थी उसे जमींदारी। और तीसरा है उप किराएदारी पर देने, गिरवी रखने, हस्तांतरण करने, उपहार देने या विक्रय करने के अधिकार सहित प्रत्येक किसान को आवंटित भूमि जो होती थी उसे रैयतवाड़ी प्रणाली कहते थे। और ग्राम स्तर पर की गई भूराजस्व प्रणाली महालवाड़ी प्रणाली कहलाती थी। बड़े सामंतों को आवंटित भूमि, जागीरदारी प्रणाली, मालगुजारी के इजारेदारों अथवा तहसीलदारों को आवंटित भूमि जामीरदारी, उप किराएदार पर देने, गिरवी रखने, हस्तांतरण करने, उपहार देने या विक्रय करने के अधिकार सहित प्रत्येक किसान को आवंटित भूमि जो दी जाती थी वो रैयतबाड़ी और ग्राम्य स्तर पर की गई भूराजस्व बंदोबस्त जमींदारी प्रणाली नहीं, महालबाड़ी प्रणाली। चौंतीसवां क्वेश्चन है, ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में उद्योगों का कोई स्वतंत्र विकास नहीं हुआ, इसका कारण था भारी उद्योगों का अभाव। ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में उद्योगों का कोई स्वतंत्र विकास नहीं हुआ, इसका कारण था भारी उद्योगों का अभाव। यद्यपि भारत के व्यापार पर 1813 के चार्टर एक्ट द्वारा कंपनी के एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया, परंतु फिर भी किस वस्तु का व्यापार केवल कंपनी के लिए ही सुरक्षित रखा गया? तो यद्यपि भारत के व्यापार पर 1813 के चार्टर एक्ट द्वारा कंपनी के एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया, परंतु चाय व्यापार केवल कंपनी के लिए ही सुरक्षित रखा गया। छत्तीसवां question, British East India Company का व्यापारिक अधिकार अंतिम रूप से किस एक्ट के तहत समाप्त किया गया? तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापारिक अधिकार अंतिम रूप से 1833 का चार्टर एक्ट के बाद समाप्त किया गया। 1833 एक्ट का चार्टर एक्ट के बाद व्यापारिक अधिकार अंतिम रूप से समाप्त ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का। अगला है, स्थायी बंदोबस्त सत्रह सौ तिरानवे के अंतर्गत जमींदारों से अपेक्षा की गई थी कि वो खेतिहरों को पट्टा जारी करेंगे। अनेक जमींदारों ने पट्टा जारी नहीं किए, इसका कारण था जमींदारों के ऊपर कोई सरकारी नियंत्रण नहीं था। स्थायी बंदोबस्त सत्रह सौ तिरानवे के अंतर्गत जमींदारों से अपेक्षा की गई थी कि वे खेतिहरों को पट्टा जारी करेंगे। अनेक जमींदारों ने पट्टा जारी नहीं किए, इसका यही कारण था कि जमींदारों के ऊपर कोई सरकारी नियंत्रण नहीं था। अड़तीसवां क्वेश्चन है, स्थायी बंदोबस्त के तहत सरकार ने जमींदारों से हमेशा हमेशा के लिए लगान निश्चित किया, इसी कारण इसे स्थायी बंदोबस्त कहा गया। सही है। रैयतबाड़ी व्यवस्था के तहत सरकार ने रैयतों से लगान निश्चित किया, इसी कारण इसे रैयतबाड़ी व्यवस्था कहा गया है। ये भी कथन सही है। महालवाड़ी व्यवस्था के तहत प्रत्येक खेत के आधार पर भूराजस्व निर्धारित नहीं किया गया, बल्कि प्रत्येक महाल यानी जागीर का एक भाग के अनुसार निश्चित किया गया, इसीलिए यह व्यवस्था महालवाड़ी व्यवस्था कहलाई। ये तीनों सेंटेंस सही हैं। स्थायी बंदोबस्त के तहत सरकार ने जमींदारों से हमेशा हमेशा के लिए लगान निश्चित किया। रैयतबाड़ी व्यवस्था के तहत सरकार ने रैयतों से लगान निश्चित किया और महालबाड़ी व्यवस्था के तहत प्रत्येक खेत के आधार पर भू राजस्व निर्धारित न होकर प्रत्येक महाल यानी जागीर के एक भाग के अनुसार निश्चित किया गया।
उनतालीसवां क्वेश्चन है भू राजस्व व्यवस्था और संबंधित व्यक्ति। तो जो स्थायी बंदोबस्त है इसके संबंधित व्यक्ति हैं कॉर्नवालिस, चार्ल्स ग्रांट व जॉन शोर। रैयतवाड़ी व्यवस्था के हैं captain Read, Thomas Munro, Elphinstone और महालवाड़ी व्यवस्था के हैं होल्ट मैकेंजी व मार्टिन बर्ड। स्थायी बंदोबस्त Cornwallis, Charles Grant, John Shore, रैयतवाड़ी captain Read, Thomas Munro, Elphinstone, Mahalwari व्यवस्था होल्ट मैकेंजी, मार्टिन बर्ड। चालीसवां और आज का अंतिम क्वेश्चन है, महालवाड़ी व्यवस्था जिन क्षेत्रों में लागू की गई उनमें शामिल थे गंगा घाटी, दोआब के उत्तर पश्चिमी प्रांत यानी पश्चिमी उत्तर प्रदेश, मध्य भारत के कुछ भाग, मराठों के अधिकृत प्रदेश एवं पंजाब। गंगा घाटी, दोआब के उत्तर पश्चिमी प्रांत यानी पश्चिमी उत्तर प्रदेश, मध्य भारत के कुछ भाग एवं मराठों के अधिकृत क्षेत्र एवं पंजाब। तो ये तो था सत्रहवें का पहला भाग, सत्रहवें लूसेंट का भारतीय इतिहास में। बार बार इस वीडियो को देखें, लाभ उठाएं। Thanks for watching.